नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, कभी भी मत सोचिए कि आप अकेले हैं, कभी भी मत सोचिए कि आप अकेले हैं, हमेशा ये सोचिए कि आप अकेले ही काफी हैं। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और प्यारे बच्चों, जो NTA की श्रृंखला हमने स्टार्ट की हुई है, इसके रिगार्डिंग एक बेहतरीन लेक्चर रहेगा। और इस श्रृंखला में हम इंडिया और हरियाणा सभी के क्वेश्चन कर रहे हैं, सिलेक्टेड क्वेश्चन कर रहे हैं। क्वेश्चन आया हुआ था 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा के इस जिले का साक्षरता दर सर्वाधिक था। अब यहाँ से प्यारे बच्चों दो टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। अब है ना, आपको ऑप्शन के हिसाब से जाना होगा, ठीक है। वो पुरुष साक्षरता की अगर बात करें ना 2011 के अनुसार तो रेवाड़ी में ज्यादा थी। वो महिला साक्षरता की बात करें ना 2011 के अनुसार तो गुरुग्राम में थी। और यहाँ पर प्यारे बच्चों वो ना तो पुरुष की बात कर रहा ना महिला की बात कर रहा, ठीक है, तो वो एक प्रॉपर डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहा है। तो गुरुग्राम में सबसे ज्यादा लोग क्या थे, साक्षर थे। इस कंडीशन में हमारा आंसर क्या हो जाएगा, गुरुग्राम। गुरुजी रेवाड़ी किस कंडीशन में होता, ओनली पुरुष पूछता, कम पूछे ना तो वो किसी भी कॉन्टेक्स्ट में कम पूछे तो मेवात हो जाएगा। मेवात के बाद किसका नंबर आता है, फतेहाबाद में यहाँ साक्षरता कम है। और मेवात और फतेहाबाद में मेवात का लिंग अनुपात 907 था और फतेहाबाद का लिंग अनुपात 903। जो लिंग अनुपात में मेवात नंबर वन पर था, फतेहाबाद नंबर दूसरे में था और साक्षरता में फतेहाबाद भी दूसरे नंबर पर है सबसे कम में, और मेवात सबसे कम में पहले नंबर पे है। तो फतेहाबाद और मेवात है ना दोनों टच इन गो में चल रही हैं। तो ये पुरुष का नहीं पूछ रहा, तो सबसे ज्यादा औसत लोग कहाँ पर पढ़े लिखे हैं, गुरुग्राम में, और औसत लोग सबसे कम कहाँ पढ़े लिखे हैं, मेवात में रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। आगे आता है हरियाणा में केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान केंद्र, ये प्यारे बच्चों कब बना, ये भी आ सकता है। मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र, मैंने कहा था मिट्टी को पलटो, सिक्स को नो कर दो, उन्नीस सौ उनहत्तर में बना। ये कहां पर रहेगा, करनाल में रहेगा। और एक पूछा जाएगा गेहूं वाला, गेहूं अनुसंधान निदेशालय, ये कब बना था, उन्नीस सौ अठहत्तर में बना था। दोनों question exam point of view से इंपॉर्टेंट है। हरियाणा में निम्नलिखित में कौन बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की नोडल एजेंसी है? अब प्यारे बच्चों नोडल एजेंसी महिला एवं बाल विकास रहेगी। महिला एवं बाल विकास इसकी क्या रहेगी, नोडल एजेंसी रहेगी। किसकी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की नोडल एजेंसी कौन रहेगी, महिला एवं बाल विकास, महिला एवं बाल बाल विकास मंत्रालय इसकी क्या रहेगी? नोडल एजेंसी रहेगी बेटी बचाओ बेटी अभियान की। और ये योजना कब शुरू हुई थी? 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के कहाँ से शुरू हुई थी? पानीपत से। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ माधुरी दीक्षित थी। लेकिन अभी है ना इस योजना का नाम क्या कर दिया गया है? बदलाव योजना कर दिया गया है, जिसकी बेटी आपा धन लक्ष्मी, बेटी आपा, बेटी आपा धन लक्ष्मी विजय लक्ष्मी, बेटी आपा धन लक्ष्मी विजय लक्ष्मी इस योजना का नाम बदलकर कर दिया गया। इसकी ब्रांड एम्बेसडर पूरे हरियाणा की साक्षी मलिक रहेगी, जिनका संबंध मोखरा गांव रोहतक से 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे के बारे में आपने पढ़ा होगा। वह व्यक्ति हरियाणा के गांधी के नाम से प्रसिद्ध है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ दो क्वेश्चन आएंगे, एक आएगा मेवात का गांधी, मेवात का गांधी आया नहीं है, आने के पूरे चांस है। मेवात का गांधी प्यारे बच्चों यासीन, यासीन मेव को कहा जाता है। मेवात का गांधी। हरियाणा का गांधी पूछे ना, हरियाणा का गांधी, तो हरियाणा का गांधी है ना मूलचंद जैन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? मूलचंद जैन का संबंध हरियाणा में कहाँ से होता था? सोनीपत से होता था। इन्हें हरियाणा का गांधी। और कश्मीर का अकबर, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? तो जैलुद्दीन, एक व्यक्ति का नाम था जैलुद्दीन, उनको कश्मीर का क्या कहा गया था? अकबर कहा गया। ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे। भारत का बिस्मार्क, भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। बिस्मार्क कहाँ से थे प्यारे बच्चों? इटली से थे। इटली का एकीकरण करने का श्रेय बिस्मार्क को कहा। इटली और जर्मनी आप पढ़ोगे ना तो इनके एकीकरण में इन्होंने बहुत भूमिका निभाई थी, ठीक है। तो आप प्यारे बच्चों यहाँ से क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आ सकता है। भारत का बिस्मार्क आपको याद रखना है। तो भारत का बिस्मार्क कौन था? सरदार वल्लभ भाई पटेल को आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। और आप पढ़ोगे प्यारे बच्चों 1928 में बारदोली सत्याग्रह के दौरान जो इन्होंने लगान की दर 30% कर दी गई थी उसे घटाकर 6.3% ले आए, इसीलिए इनको बारदोली के महिलाओं ने सरदार की उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। इनमें से कौन से भारत के गृह मंत्री नहीं रहे? ऑप्शन के हिसाब से आप जा सकते हो। और प्यारे बच्चों अभी है ना एक नंबर देता हूँ, चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर फोर डबल जीरो फोर सेवन। आज और कल है ना धुरीना पर प्यारे बच्चों जो H S S C live batch है सात सौ निन्यानवे रुपये में H S S C live बाईस टीचर रहेंगे इसमें लाइव और रिकॉर्डेड। और एक है ना आप देखोगे पाँच सौ उनचास रुपये में ओनली रिकॉर्डेड बैच ले सकते हो प्यारे बच्चों। ये बैच अभी देख अच्छा लगे तो अभी परचेज कर लेना। पूरे हरियाणा की बेस्ट टीम हमने अपनी ओर से उतारी है और साथ में लाइव है और साथ में रिकॉर्डेड है, और लाइव वाले में लाइव भी है, रिकॉर्डेड है, और रिकॉर्डेड वाले में ओनली रिकॉर्डेड रहेगा, आप देख सकते हो। आगे आता है इनमें से कौन से भारत के गृह मंत्री नहीं रहे, तो ऑप्शन में प्यारे बच्चों इंदिरा गांधी भी थी, ठीक है, तो उस हिसाब से हमें ऑप्शन के हिसाब से जाना पड़ा। तो जगमोहन, जगमोहन है ना, वो हरियाणा के, भारत के क्या नहीं रहे थे, गृह मंत्री नहीं रहे थे। तो ये याद कर लेना, ऑप्शन के हिसाब से कई क्वेश्चनों को हमें चूज करना पड़ता है, ठीक है। गृह मंत्री जैसे अमित शाह भी ऑप्शन में रहे, इंदिरा गांधी, तो उसमें जगमोहन, तो जगमोहन क्या नहीं रहेंगे, गृह मंत्री नहीं रहे थे भारत के। आगे आता है हरियाणा में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पीएम के प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत वार्षिक वाणिज्यिक तथा फलोद्यानी फसलों के लिए कृषकों द्वारा भुगतान की जाने वाली एक समान प्रीमियम राशि कितने परसेंट होती है? तो पाँच परसेंट होती है। कितने परसेंट होती है? पाँच परसेंट होती है। आगे आते हैं हरियाणा में कौन सा जिला सरसों की पैदावार में प्रथम स्थान पर है? प्यारे बच्चों सरसों सबसे ज्यादा है ना, आज तक एचएसएससी ने जितने भी कोई एग्जाम हुए हैं ना उसमें माना है सरसों महेंद्रगढ़ में ज्यादा होती है। ऑप्शन में महेंद्रगढ़ नहीं था, तो सरसों सबसे ज्यादा हम किसके साथ जाएंगे? भिवानी के साथ जाएंगे। किसके साथ जाएंगे? भिवानी के साथ जाएंगे। तो प्यारे बच्चों मक्का है ना, वो ट्रिपल के वाली पट्टी में ज्यादा होता है, कैथल करनाल और मक्का रोहतक में भी ज्यादा होता है, कैथल करनाल कुरुक्षेत्र में भी मक्का क्या होता है, ज्यादा होता है। बाजरा भिवानी में होता है, बाजरा चना आप पढ़ते हो प्यारे बच्चों, ये आगामी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन ना सरसों और मैग्नीज ये महेंद्रगढ़ में ज्यादा होते हैं, ऑप्शन में महेंद्रगढ़ नहीं था तो सरसों भिवानी के साथ गए। हरियाणा में किस प्रकार की फसलें उगाई जाती है? तो हरियाणा में तीन प्रकार की, एक तो रबी की फसल उगाई जाती है, एक खरीफ की फसल उगाई जाती है, और खरीफ और रबी के मध्य एक जायद फसल बोई जाती है। तो तीन प्रकार की प्रमुख रूप से फसलें होंगी। रबी की फसल को क्या कहा जाएगा? आषाढ़ी फसल कहा जाएगा। खरीफ की फसल को क्या कहा जाएगा गुरुजी? सावनी फसल कहा जाएगा। और जायद फसलों को क्या कहा जाएगा? चारा फसल कहा जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम में ये क्वेश्चन आएंगे। भारत की पहली भारत इजराइल कृषि परियोजना हरियाणा के करनाल जिले में स्थापित की गई। इस परियोजना के तहत अच्छी गुणवत्ता की खेती की जाएगी। तो इस परियोजना में ना जो प्यारे बच्चों आप सब्जियों के बारे में पढ़ोगे तो भारत इजराइल पर इस योजना में ना किसकी खेती के लिए, सब्जियों की खेती के लिए आई थी, ठीक है, वेजिटेबल के लिए आई थी। भारत की पहली भारत इंडो इजराइल बोलेंगे इसे कृषि परियोजना हरियाणा के करनाल जिले में स्थापित की गई। तो करनाल में जैसे आप पढ़ोगे घरौंडा कहाँ पर रहेगा, करनाल में रहेगा। वेजिटेबल्स के लिए और फ्रूट्स के लिए ना आप पढ़ोगे मंजियाना, मंजियाना कहाँ पर रहेगा, सिरसा। ये दोनों रट लेना प्यारे बच्चों, घरौंडा करनाल में रहेगा और मंजियाना सिरसा में रहेगा। तो इसका आंसर क्या रहेगा, इस परियोजना के तहत अच्छी गुणवत्ता की खेती की जाएगी। किसकी? सब्जियों की खेती की जाएगी। हरियाणा की वाणिज्यिक फसल कौन सी है? प्यारे बच्चों एचएसएससी ने हरियाणा की वाणिज्यिक फसल कौन सी मानी थी? गन्ना मानी थी। वैसे गन्ना और कपास ऑप्शन में दोनों थे, कपास भी वाणिज्यिक है, लेकिन एचएसएससी ने गन्ने को वाणिज्यिक फसल माना था। आम के उपवनों का अस्तित्व निम्नलिखित में किस नगर के साथ जोड़ा जाता है? तो प्यारे बच्चों आम सबसे ज्यादा कहाँ पर होते हैं? अंबाला में, ठीक है। तो आमों के उपवन के उपवनों का पूछा है। वैसे आम अभी वर्तमान में अलग अलग जगह अलग होते हैं, अंबाला से भी ज्यादा होते हैं, लेकिन ना इसने पूछा है आम के उपवनों का अस्तित्व निम्नलिखित में किस शहर के साथ जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया था अंबाला के साथ जोड़ा गया था। और कहते हैं अंबाला को पुराने टाइम में आमों वाला बोला जाता था। अंबाला को क्या बोला जाता था? आमों वाला बोला जाता था। तो ये भी आगामी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे देखने को मिल सकता है। और यहाँ से एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, माता अंबा देवी का मंदिर कहाँ पर है? ग्रुप डी का क्वेश्चन था, माता अंबा देवी का मंदिर कहाँ पर रहेगा? तो माता अंबा देवी का मंदिर भी कहाँ पर रहेगा? अंबाला में रहेगा। और क्या क्वेश्चन इस एग्जाम में आ सकते हैं? माता अम्मो वाला अंबाला, माता अंबा देवी। और एक बार आया था अंबा राजपूत ने किसे बसाया था? तो अंबा राजपूत ने भी किसे बसाया था? अंबाला। ये मान्यताएं रहेगी प्यारे बच्चों, साइंस सिटी रहेगी अंबाला। सिटी ऑफ ग्राइंडर भी किसे कहा जाता है? अंबाला। ये आ गया। फिर केंद्रीय मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? करनाल में। कब बना था? उन्नीस सौ उनहत्तर में बना था। और वो गेहूं वाला उन्नीस सौ अठहत्तर में बना था। डेयरी वाला उन्नीस सौ पचपन में बना। और उन्नीस सौ तेईस में डेयरी वाला कहाँ पर था? बेंगलोर में था, ठीक है। आगामी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। पश्चिमी क्षेत्रों का कृषि जलवायु क्षेत्र अनुसंधान बहुत इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों। पश्चिमी क्षेत्रों का कृषि जलवायु क्षेत्र अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित रहेगा? ये बाबल में रहेगा। गुरुजी बाबल कहाँ पर रहेगा? रेवाड़ी में रहेगा। और ये विधानसभा की क्या रहेगी? आरक्षित सीट रहेगी। ये विधानसभा की कौन सी सीट है? आरक्षित। और यहाँ से चुनाव कौन लड़ते हैं? बनवारी लाल। तो बनवारी लाल का विधानसभा क्षेत्र कौन सा रहेगा? बाबल रेवाड़ी रहेगा। आगे आता निम्नलिखित में कौन सा हरियाणा का राज्य पक्षी है? तो राज्य पक्षी एचएसएससी ने प्रॉपर नाम पूछा था उसका, black franco, black francolin, black francolin भी इसको बोला जाता है। तो ब्लैक फ्रैंकोलिन या जिसे आप काला तितर के नाम से भी जानते हो, ये राजकीय क्या रहेगा? पक्षी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हरियाणा में गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? जिसे गौ सेवा आयोग के श्रवण कुमार गर्ग कौन रहेंगे? श्रवण कुमार गर्ग रहेंगे। श्रवण कुमार जैसे मम्मी पापा की सेवा करते थे ना, तो श्रवण जी मम्मी पापा की सेवा करते थे, उसी प्रकार गाय की सेवा कौन करेगा? श्रवण। तो श्रवण कुमार गर्ग हरियाणा में गौ सेवा आयोग के क्या रहेंगे? अध्यक्ष रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं प्यारे बच्चों।
तैमूर के हमलों के दौरान हरियाणा किस राजवंश का शासन था? इसका मतलब है प्यारे बच्चों, जब तैमूर लंग ने, जब तैमूर लंग ने हरियाणा पर आक्रमण किया, यानी तेरह सौ अठानवे में, उस टाइम भारत में कौन सा वंश होता था? तुगलक वंश होता था। कौन सा वंश होता था? तुगलक वंश होता था। और तैमूर का बेटे का नाम क्या होता था? शाहरुख होता था। और इस शाहरुख को कर कौन भेजा करता था? जो सैयद वंश का संस्थापक होता था, खिजरा खां। खिजरा खां वो तैमूर के बेटे शाहरुख को क्या भेजने का काम किया करता था? कर भेजने का काम किया करता था। तैमूर लंग ने कब आक्रमण किया था? तेरह सौ अठानवे ईस्वी में और आक्रमण किया। ये पेपर में आएगा कहाँ होता हुआ आया। तैमूर लंग सबसे पहले सिरसा, सिरसा से फतेहाबाद, फतेहाबाद से हिसार, ऐसे होते हुए आगे गया था। और वहां जाकर कहते हैं तैमूर लंग ने लाखों हिंदुओं को मौत के घाट उतारने का काम किया। और बाबर है ना, इसी तैमूर का वंशज माना जाता है। बाबर, ओ, बाबर वैसे चंगेज खां का भी वंशज माना जाता है और तैमूर का कहते हैं माँ की ओर से चंगेज खां का और पिता की ओर से बाबर तैमूर का वंशज था। ये आगामी एग्जाम में आएगा। लेकिन बाबर खुद को चंगेज खां का वंशज कहलाकर खुशी महसूस किया करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। हरियाणा के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा प्रारंभिक शिलालेख है? तो प्यारे बच्चों ये ऑप्शन के हिसाब से आपको क्या टिक करना है? शिलालेख है टिक करने हैं। किसके हिसाब से टिक करने हैं? ऑप्शन के हिसाब से। इसने हरियाणा के हिसाब से शिलालेख का पूछा है। किसके हिसाब से पूछा है? हरियाणा के हिसाब से इसने शिलालेख का पूछा है। तो प्यारे बच्चों जब ऑप्शन के हिसाब से आप जाओगे ना आसानी से, जो अजमेर का नाम एक आप पढ़ोगे प्यारे बच्चों, अर्णोराज का अजमेर अभिलेख, अर्णोराज का अजमेर शिलालेख, अज, इन ऑप्शन के हिसाब से सबसे पुराना कौन सा था? अर्णोराज का, अर्णोराज का, अर्णोराज का अजमेर, अजमेर शिलालेख। ये शिलालेख ये प्यारे बच्चों ऑप्शन के हिसाब से आपको चूज करना है, ठीक है। ऑप्शन के हिसाब से अर्णोराज है ना, ये चौहान वंश का क्या था? शासक था। इसने ना तोमरों को हरवाने का क्या किया था काम। और तोमर इतिहास के बारे में जानकारी हमें कौन सी पुस्तक देती है? यश तिलक चंपू देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। आगे आता है, निम्नलिखित में दिल्ली के किस सुल्तान ने मेयो को नरसंहार और लूट के माध्यम से दंडित करने का प्रयास किया? ये दिल्ली का सुल्तान था प्यारे बच्चों, जिसका नाम क्या था? मेयो में बलवन था। क्या था? बलवन था। क्या था? बलवन था। और बलवन का शासनकाल है ना कब से कब तक था? बारह सौ छियासठ से लेकर बारह सौ सत्तासी तक इसका शासनकाल था। और कहते हैं बलवन ने प्यारे बच्चों मेवातियों को नष्ट करने के लिए कौन सी पॉलिसी अपनाई थी? ब्लड एंड आयरन पॉलिसी अपनाई थी। ब्लड एंड आयरन पॉलिसी इसने मेवातियों को नष्ट करने के लिए कौन सी लोह एवं रक्त की नीति इसने किसको नष्ट करने के लिए अपनाई थी? मेवातियों को नष्ट करने के लिए बलवन ने कौन सी नीति अपनाई थी? ब्लड एंड आयरन पॉलिसी अपनाई थी, लोह एवं रक्त की नीति।
निम्नलिखित में किसको मेवात की खानजादा जनजाति का संस्थापक माना जाता है? ये क्वेश्चन आ चुका है प्यारे बच्चों। खानजादा बहादुर नादिर को कहा गया था। किसको कहा गया था? बहादुर नादिर को कहा गया। ये इंपॉर्टेंट है, बहादुर नादिर को कहा गया। किसको कहा गया था? बहादुर नादिर को कहा गया। ये निम्नलिखित में किसको मेवात की खानजादा जनजाति का संस्थापक बहादुर नादिर को कहा गया? और मेवात है ना प्यारे बच्चों, यहाँ से ना एक शहीद हसन खां मेवाती कॉलेज भी है। शहीद हसन खां मेवाती कॉलेज भी कहाँ पर रहेगा? मेवात में रहेगा। प्रॉपर लोकेशन पूछे तो नडहड़ मेवात में शहीद हसन खां मेवाती कॉलेज है। और शहीद हसन खां मेवाती है ना, कहते हैं प्यारे बच्चों इसने ना खानवा के युद्ध में किसका साथ दिया था? राणा सांगा का साथ दिया था। और बाबर ने कहा कि मैं मुसलमान हूं, तू मेरा साथ दे दे, लेकिन ये कहता है मैं सच्चा मुसलमान हूं जो देश से गद्दारी नहीं करेगा। तो प्यारे बच्चों इसने ना बाबर का साथ नहीं दिया था, तो ये याद कर लेना हसन खां मेवाती। लेकिन इस जनजाति का संस्थापक कौन होता था? बहादुर नादिर होता था। कौन होता था? बहादुर नादिर होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन हरियाणा में निम्नलिखित में कौन हरियाणा में बहावी आंदोलन का नेता नहीं था? बहावी आंदोलन का नेता नहीं था। प्यारे बच्चों जैसे अब्दुल बहाव ने कौन सा आंदोलन चलाया था? बहावी आंदोलन चलाया था। तो अब्दुल बहाव ने कौन सा आंदोलन चलाया था? बहावी आंदोलन चलाया था। और विलायत अली खान ये ना मतलब नेता नहीं थे। कौन नहीं थे? विलायत अली खान। विलायत अली अली खान नेता नहीं थे। और इसके प्रमुख कौन होते थे? बहावी आंदोलन के अब्दुल बहाव होते थे। कौन होते थे? अब्दुल बहाव होते थे। आप प्यारे बच्चों अरे सामाजिक व धार्मिक सुधार आंदोलन बाय प्रदीप सर कर देना, वहां पर यहाँ बहावी आंदोलन बाय प्रदीप सर कर देना, वहां पर बहावी आंदोलन के बारे में मैंने बहुत डिटेल से आपको चीजें बता रखी है। सामाजिक व धार्मिक आंदोलन के तहत ये बहावी आंदोलन चला था। कहते हैं मुसलमानों में सच्चे स्वरूप को बहाल करने के लिए अब्दुल बहाव ने बहावी आंदोलन चलाया था। तो ये विलायत अली खान नेता नहीं थे। आंसी का बरसी दरवाजा किसने बनाया? बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो आंसी में कौन सा दरवाजा रहेगा? बरसी दरवाजा, ये अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया। किसने बनाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने कौन सा दरवाजा बनाया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने आसी का बरसी दरवाजा बनाया। अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल बारह नहीं, ये जो खिलजी वंश है ना 1290 से लेकर 1320 तक रहेगा। अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल बारह सौ छियानवे से लेकर 1316 तक अलाउद्दीन खिलजी का क्या था शासनकाल। और इसे किसके लिए जाना गया? कठोर शासन प्रणाली के लिए जाना गया था। और कहते हैं अलाउद्दीन खिलजी कम तोलने पर ना क्या काट दिया करता था? मांस काट दिया करता था। 1302 में ये मेवाड़ अभियान पर निकला था। और कहते हैं ये थोड़ा सा इस घटना को सुनना, जो मराठे हैं ना प्यारे बच्चों, मराठे हैं ना, पहले किस वंश से संबंध रखते थे? तो मराठे पहले सिसोदिया वंश से संबंध रखते थे। और कहते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने जब 1303 में मेवाड़ को जीता ना, तो वहां से एक सज्जन सिंह नामक व्यक्ति था ना, वो आ गया महाराष्ट्र, और उसका एक वंशज था शुभकर्ण, वो भोंसले कहलाए थे। तो ये कहानी है सिसोदिया से भोंसले की, क्योंकि सन 1627 में शिवाजी महाराज का जन्म हुआ, जहांगीर की मृत्यु हुई और शिवाजी महाराज का जन्म पूना के रायगढ़ किले में हुआ और वो भोंसले थे, क्योंकि पिता का नाम शाहजी भोंसले था, माता का नाम जीजाबाई था, पत्नी का नाम सालाबाई था, दादा का नाम आचार्य कोणदेव थे और गुरु रामदास होते थे। और शिवाजी महाराज है ना, उनकी शादी 1640 में सालाबाई से हो गई। 1643 में पहला इन्होंने सिंहगढ़ का अभियान, बीजापुर का अभियान लड़ा था आदिल शाही राजा के विरुद्ध, और सोलह में पुरंदर का किला जीता था। और शिवाजी महाराज का सोलह में औरंगजेब से युद्ध हुआ, हार जरूर गए लेकिन औरंगजेब को राजा बनना था, शाहजहां बीमार हो गए, औरंगजेब नॉर्थ इंडिया उत्तर भारत में आ गए। तो पीछे से शिवाजी महाराज ने 1664 में सूरत को लूटा था। सोलह में शिवाजी महाराज ने अफजल खां को मारा। सोलह में शिवाजी महाराज ने ना शाइस्ता खां को भगा दिया। सोलह में सूरत को लूटा। सोलह में 22 जून सोलह में शिवाजी महाराज और कछुआ राजा जय सिंह के बीच में पुरंदर की संधि हुई। फिर 1666 में औरंगजेब ने शिवाजी महाराज को आगरा के किले में कैद कर लिया और शिवाजी महाराज आज आगरा के किले में जन्मदिन के दिन भेष बदल कर निकल गए। सोलह सौ आप पढ़ोगे प्यारे बच्चों सत्तर में दोबारा सूरत को लूटा और सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक गंगा भट्ट जी ने किया, जो बनारस से संबंध रखते थे। और शिवाजी महाराज ने नौसेना विभाग की भी स्थापना की। 1678 में अंतिम अभियान कर्नाटक का था, जीजी का किला जीता। 1680 में मृत्यु हो गई। देखो पांच मिनट में पूरा शिवाजी पढ़ लिया। बस टॉपिक कहाँ से घूमे, क्योंकि ये अलाउद्दीन खिलजी आया, मेवाड़ जीता तो यहाँ से सज्जन सिंह महाराष्ट्र चले गए और बाद में उनके वंशज आगे शुभकर्ण के वंशज भोंसले कहलाएंगे। पहले मराठे सिसोदिया वंश से संबंध रखते थे। ये चीजें हैं ना, जब चीजों को बार बार पढ़ोगे ना, GK में इतना निगर इंटरेस्ट बन जाएगा, आप सोच भी नहीं सकते। तो अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया था। हरियाणा का सबसे पहला संदर्भ तेरह सौ अट्ठासी में एक संस्कृत शिलालेख से, संस्कृत शिलालेख में पाया गया है, जो भूमि को धरती पर स्वर्ग बताता है। हरियाणा को ना क्या बताया गया था? धरती पर स्वर्ग बताया गया था। इस अभिलेख में हरियाणा को क्या कहा गया था? धरती पर स्वर्ग कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, गोहाना का नामकरण नामकरण किस राजा के द्वारा हुआ है? तो गोहाना का नामकरण है ना, ये किसने किया था? पृथ्वी राज चौहान ने किया। और गोहाना के किले का निर्माण पृथ्वीराज चौहान ने बारहवीं शताब्दी में किया। और गोहाना विद्रोह है ना, वो किस शासक के टाइम में हुआ था? फिरोज शाह तुगलक के टाइम में कौन सा विद्रोह हुआ था? गोहाना विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम में पक्का आएगा। एक क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, इस प्रसिद्ध राजा को राज पिथौरा कहते थे। इस प्रसिद्ध राजा को राज पिथौरा कहते थे। तो राज पिथौरा के नाम से हम किसको जानते हैं? पृथ्वीराज चौहान को राज पिथौरा के नाम से जानते हैं। और तोशाम की बाराबरी होगी ना, तोशाम की, तोशाम की बाराबरी वो पृथ्वीराज चौहान की क्या कहलाती थी? कचहरी कहलाती थी। पृथ्वीराज चौहान की, पृथ्वीराज चौहान की, चौहान की कचहरी कौन सी कहलाती थी? तोशाम की बाराबरी कहलाती थी। ये आगामी एग्जाम में आएगा। पृथ्वीराज चौहान ने आसी में आसीरगढ़ का किला बनाया था, जिसे तलवारों के किले के नाम से भी जाना जाता था। पृथ्वीराज चौहान है ना, कहते हैं ग्यारह सौ छियासठ से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक ये राजा रहे थे। और चंद्रबरदाई है ना, इनका दोस्त होता था और दरबारी कवि होता था। और चंद्रबरदाई की रचना पृथ्वीराज रासो होती, कहते हैं उसके बेटे चाहवण ने क्या की थी, वो पूरी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की प्यारे बच्चों, इसका ना आपको जवाब देना है। खालिस्तान निर्णायक था, इससे उत्तरी भारत में मुस्लिम प्रभुत्व की नींव रखी गई। ठीक है, इसमें युद्ध पूछा गया कौन सा निर्णायक था, इसमें उत्तरी भारत में मुस्लिम प्रभुत्व की नींव रखी गई। ये क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए रहेगा और कल पहले ये क्वेश्चन करवाऊंगा, फिर आगे टॉपिक स्टार्ट करेंगे और इसका जवाब आपको देना। तो आज के लिए प्यारे बच्चों इतना ही है। और GK by Pardeep sir को सब्सक्राइब जरूर करना और टेलीग्राम में पीडीएफ मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और किसी भी हाल में एजुकेशन को बंद मत होने देना। बार बार कहूंगा, ये दुनिया है प्यारे बच्चों, ये आपसे हमेशा खैरियत नहीं हैसियत पूछेगी। धन्यवाद बच्चों, जय हिंद, जय भारत।